Hello guys, welcome to my YouTube channel scary world. Guys, आज मैं smile movie की एक्सप्लेनेशन करूंगी जो 2022 में रिलीज़ हुई थी। मूवी की स्टार्टिंग में हम एक औरत को देखते हैं जो ओवरडोज लेने की वजह से बेड पर मरी हुई पड़ी होती है। एक्चुअली उस औरत के हस्बैंड की डेथ के बाद वो डिप्रेस हो गई थी और दवाइयों के ओवरडोज लेने की वजह से उसकी मौत हो गई। उस औरत की छोटी बेटी कमरे के बाहर खड़ी होकर अपनी मोम की बॉडी को देख रही होती है और तभी सीन शिफ्ट होकर प्रेजेंट में आता है, जहाँ पर हम उसी औरत की बेटी को देखते हैं जो बड़ी हो चुकी थी, जिसका नाम रोज़ होता है और ये सब रोज़ के नाइटमेयर होते हैं। रोज़ एक थेरेपिस्ट है और मेंटल पेशेंट का इलाज करती है। उसके बाद रोज़ एक काल नाम के पेशेंट के पास जाती है। काल मेंटली अनस्टेबल था और वो हमेशा कहता रहता है कि कोई नहीं बचेगा, सब मरेंगे, वो भी मरेगा। रोज़ काल के पास जाती है और उसे शांत करती है और कहती है कि वो समझ सकती है कि वो जो महसूस कर रहा है वो सच लगता है, लेकिन ये सब सच नहीं है। काल को चेक करने के बाद रोज़ सीनियर डॉक्टर देसाई के पास जाती है, जो रोज़ से कहते हैं कि कल रात से वो घर नहीं गई है, इसलिए वो घर जाकर रेस्ट करे। रोज़ जैसे ही वहाँ से जाने के लिए निकलती है तभी वहाँ पर एक इमरजेंसी केस आता है, लोरा वीवर नाम की लड़की का। रोज़ उसकी फाइल देखती है तभी एक डॉक्टर रोज़ से बताती है कि लोरा एक स्टूडेंट है और पब्लिक डिस्टर्बेंस की वजह से उसे पुलिस ने अरेस्ट कर लिया था, जिसके बाद उसे यहाँ पर लिया है। डॉक्टर रोज से ये भी बताती है कि पुलिस ने उन्हें एक इंसिडेंट की रिपोर्ट भेजी है जो एक हफ्ते पहले की है, जिसमें लोरा इन्वॉल्व है। रोज़ उस इंसिडेंट के बारे में पूछती है, जिसके बाद उसे पता चलता है कि लोरा के स्कूल के एक प्रोफेसर ने खुद को हैमर से मारकर आत्महत्या कर ली, जिसकी एक लौती गवाह लोरा है। उसके बाद रोज़ लोरा से मिलने जाती है। लोरा कमरे के साइड में खड़ी होती है और काफ़ी डरी हुई लगती है। रोज़ उसे काम डाउन करती है और बैठने को कहती है। रोज़ लोरा से पूछती है कि उसके साथ क्या हो रहा है। लोरा बताती है कि उसे एक अजीब सी चीज़ दिखाई देती है जो उसके अलावा किसी को भी दिखाई नहीं देती है और वो चीज़ किसी का भी रूप लेकर उसके सामने आ जाती है। लोरा ये भी बताती है कि वो चीज़ उसके ग्रैंडफादर के रूप में भी आती है, जो बचपन में उसके सामने मर गए थे जब वो सात साल की थी। रोज़ लोरा से पूछती है कि जब वो उस चीज़ को देखती है तो क्या होता है। लोरा रोज़ से बताती है कि वो चीज़ उसे देखकर स्माइल करती है, लेकिन वो स्माइल कोई नॉर्मल फ्रेंडली स्माइल नहीं होती है, बल्कि एक क्रीपी स्माइल होती है और वो स्माइल इतनी स्केरी होती है कि उसने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखी, जिसे देखकर उसे डर लगता है। लोरा ये भी बताती है कि वो चीज़ उसे कंट्रोल करना चाहती है। रोज़ लोरा की बातें सुनकर उससे कहती है कि ये सिर्फ उसकी हेल्यूसिनेशन है। तभी लोरा कहती है कि ये कोई हेल्यूसिनेशन नहीं है, बल्कि ये सब सच है और उस चीज़ ने उसकी पूरी लाइफ बर्बाद कर दी है और उस चीज़ ने उससे कहा है कि वो आज मर जाएगी। लोरा काफ़ी डरी हुई होती है और घबराने लगती है। रोज़ उसे शांत करती है और उसे अपनी तरफ देखने को कहती है। लोरा जैसे ही रोज़ की तरफ देखती है तभी वो डर के मारे पीछे गिर जाती है और चिल्लाने लगती है और कहती है कि वो यहीं है।
रोज़ लोरा को शांत करने की कोशिश करती है और कहती है कि यहाँ पर उनके सिवा कोई नहीं है, लेकिन लोरा उसकी नहीं सुनती है और डर के मारे चिल्लाती रहती है। रोज़ अपने पीछे देखती है, लेकिन उसे वहाँ पर कोई नहीं दिखता है। तभी लोरा की हालत ख़राब होने लगती है, जिसे देखकर रोज़ तुरंत फ़ोन करके स्टाफ को हेल्प के लिए बुलाती है। उसके बाद रोज़ जैसे ही मुड़ती है तो वो अपने सामने लोरा को खड़ा देखती है, जिसके हाथ में बाँस का एक टुकड़ा होता है। लोरा रोज़ को देखकर स्माइल कर रही थी, जो काफ़ी अजीब थी। तभी लोरा रोज़ के सामने स्माइल करते हुए अपने चेहरे से लेकर गला काट लेती है, जिसे देखकर रोज़ हैरान हो जाती है। लोरा के मरने के बाद भी लोरा के फेस पर स्माइल थी। उसी वक्त वहाँ पर स्टाफ भी आ जाते हैं। उसके बाद दो डिटेक्टिव इन्वेस्टिगेशन करने वहाँ पर आते हैं, जिसमें से एक डिटेक्टिव का नाम जोएल होता है, जो रोज़ का एक्स बॉयफ्रेंड था। वो दोनों डिटेक्टिव रोज़ से लोरा के बारे में पूछताछ करते हैं। रोज़ उन्हें बताती है कि लोरा को पैरानॉइड डिल्यूजन यानी भ्रम हो रहे थे और उसने मान लिया था कि किसी तरह की इविल एंटिटी उसे डरा रही है और मरने से पहले लोरा स्माइल कर रही थी। रोज़ की बातें सुनकर डिटेक्टिव समझ जाते हैं कि लोरा की दिमागी हालत ठीक नहीं थी, जिस वजह से उसने खुद की जान ले ली। तभी हम लोरा की बॉडी को चद्दर से ढका हुआ देखते हैं। लोरा के चेहरे और गर्दन की कट की वजह से चद्दर पर खून से स्माइल बन जाती है। उसके बाद रोज़ अपने घर आती है। रोज़ उस हादसे की वजह से काफ़ी डिस्टर्ब थी। रोज़ के पास एक कैट थी जिसका नाम मुस्टेस था। फ्रेश होने के बाद रात को रोज़ किचन में आकर ड्रिंक करती है। तभी रोज़ को लोरा दिखाई देती है, जो उसे देखकर स्माइल कर रही होती है। उसी वक्त वहाँ पर रोज़ का फियोंसे ट्रेवर आता है और डर के मारे रोज़ से ड्रिंक का गिलास गिर जाता है। ट्रेवर रोज़ से पूछता है कि क्या हुआ है, जिसके बाद रोज़ बताती है कि आज उसकी एक पेशेंट ने सुसाइड कर लिया और ये सब उसके सामने हुआ। उसके बाद रोज़ और ट्रेवर डिनर पर जाते हैं, जहाँ पर हम रोज़ की बड़ी बहन होली और उसके हस्बैंड ग्रेग को देखते हैं। होली रोज़ और ट्रेवर से कहती है कि वो दोनों उसके बेटे की बर्थडे पार्टी के लिए सैटरडे को आ रहे हैं ना, जिस पर रोज़ कहती है कि वो नहीं आ सकती है क्योंकि सैटरडे को उसे काम है। बातों बातों में होली रोज़ से पूछती है कि उन्हें अपना बचपन का पुराना घर बेच देना चाहिए, जिस पर रोज़ होली को मना कर देती है क्योंकि उस घर से उनकी काफ़ी यादें जुड़ी है। अगले दिन रोज़ हॉस्पिटल आती है और रिसेप्शन पर जाकर लोरा की दूसरी केस इंसिडेंट की रिपोर्ट सेंड करने को कहती है। उसी वक्त वहाँ पर जोएल रोज़ से मिलने आता है और रोज़ से कहता है कि वो यहाँ उसका हालचाल पूछने आया है क्योंकि कल जो हुआ वो कोई छोटी बात नहीं है। रोज़ जोएल की बातों का ठीक से जवाब नहीं देती है और वहाँ से चली जाती है। उसके बाद रोज़ लोरा की सेकंड केस इंसिडेंट की रिपोर्ट पढ़ती है, जिसमें लोरा के प्रोफेसर की डेथ इंसिडेंट के बारे में लिखा था। रिपोर्ट में यह भी लिखा था कि मरने से पहले प्रोफेसर के फेस पर स्माइल थी। तभी रोज़ को होली का कॉल आता है। बातें करते करते रोज़ विंडो से नीचे किसी को देखती है जो उसे देख रही होती है।
रोज़ को थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन वो इस बात को इग्नोर कर देती है। उसके बाद रोज़ कार्ल के कमरे से गुजर रही होती है कि तभी वो कार्ल को नोटिस करती है, जो अजीब तरह से स्माइल कर रहा था। रोज़ कार्ल के पास जाकर उसे चेक करने की कोशिश करती है कि तभी कार्ल एग्रेसिव हो जाता है और रोज़ से कहता है कि वो मरने वाली है और ये सुनकर रोज़ डर जाती है और हेल्प के लिए स्टाफ को बुलाती है और कार्ल को रिस्ट्रेन करने का ऑर्डर देती है। स्टाफ जब वहाँ पर आते हैं तो रोज़ देखती है कि कार्ल नॉर्मल है और वो सो रहा होता है, जिसे देखकर रोज़ हैरान हो जाती है। ये सब इंसिडेंट के बाद डॉक्टर देसाई कहते हैं कि आज से पहले कार्ल ने ऐसा कभी नहीं किया जैसा वो बता रही है कि वो एग्रेसिव हो गया था। तभी डॉक्टर देसाई कहते हैं कि कल के इंसिडेंट के बाद वो काफ़ी डिस्टर्ब है, इसलिए वो रोज़ को एक हफ्ते की छुट्टी दे देते हैं ताकि वो अच्छी तरह से रेस्ट कर सके। उसके बाद रोज़ एक टॉय शॉप पर जाती है और जैक्सन के लिए इलेक्ट्रिक मॉडल ट्रेन खरीदती है। घर आने के बाद रोज़ गिफ्ट को रैप कर रही होती है कि तभी अचानक से घर का सिक्योरिटी अलार्म बजने लगता है। रोज़ मेन डोर चेक करती है लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता है और डोर भी लॉक था। तभी रोज़ नोटिस करती है कि पीछे का डोर ओपन है, जिसे देखकर रोज़ घबरा जाती है। तभी फ़ोन बजने लगता है। रोज़ को सिक्योरिटी अलार्म कंपनी से कॉल आता है और फ़ोन पर एक औरत होती है जो रोज़ से अलार्म के बारे में पूछती है। रोज़ उसे बताती है कि उसके घर का पीछे का दरवाज़ा खुला हुआ है। तभी वो औरत पूछती है कि क्या वो घर पर अकेली है, जिस पर रोज़ उसे हाँ कहती है। तभी वो औरत कहती है कि क्या उसे यकीन है कि इस वक्त वो सच में घर पर अकेली है और उसी वक्त वो औरत रोज़ को पीछे देखने को कहती है। डर के मारे रोज़ पीछे देखने लगती है कि तभी दोबारा से फ़ोन बजने लगता है और तभी रोज़ नोटिस करती है कि उसके हाथ में कोई फ़ोन नहीं है और उसे कोई सिक्योरिटी अलार्म कंपनी से फ़ोन नहीं आया है। रोज़ को समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ हो क्या रहा है। रोज़ दोबारा से फ़ोन उठाती है और इस बार सच में सिक्योरिटी अलार्म कंपनी से कॉल आता है। उसके बाद दो पुलिस ऑफिसर रोज़ के घर आते हैं और रोज़ का पूरा घर चेक करते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ पर कोई नहीं मिलता है। रोज़ उनसे पीछे वाले डोर के बारे में पूछती है, जिस पर वो कहते हैं कि शायद उसने पीछे वाला डोर लॉक नहीं किया होगा। उसी वक्त ट्रेवर भी वहाँ जाता है और पुलिस को देखकर रोज़ से पूछता है कि क्या हुआ है, जिस पर रोज़ उसे अलार्म के बारे में बता देती है। उसके बाद रोज़ अपनी कैट मुस्टेज को खाना खिलाने के लिए हर जगह ढूंढने लगती है, लेकिन उसे मुस्टेज कहीं नहीं मिलता है। उसके बाद रोज़ सो रही होती है कि तभी उसे उसकी मोम का नाइटमेयर आता है और उसी वक्त वो घबरा कर उठ जाती है। उसके बाद रोज़ लोरा की सेशन वाली रिकॉर्डिंग को सुनती है। तभी रिकॉर्डिंग में रोज़ को विस्पर सुनाई देता है जो कहता है रोज़। रोज़ उस आवाज़ को दोबारा सुनने की कोशिश करती है कि तभी वहाँ पर एक स्पिरिट आकर रोज़ का नाम लेकर उसे पुकारती है और उसे डरा देती है, जिसे देखकर रोज़ डर जाती है और डर के मारे रोज़ नाइफ उठा लेती है। रोज़ के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर ट्रेवर भी वहाँ जाता है और रोज़ के हाथों में नाइफ देखकर डर जाता है और रोज़ से कहता है कि वो नाइफ को नीचे रखे। उसके बाद अगले दिन रोज़ अपनी फॉर्मल थेरेपिस्ट डॉक्टर मेडलिन के पास जाती है और अपने साथ हो रहे इंसिडेंट के बारे में बताती है।
डॉक्टर मेडलिन कहती है कि उसकी पेशेंट लोरा की वजह से उसे उसके बचपन का इंसिडेंट याद आ गया है जो उसकी मोम के साथ हुआ था और ये सब स्ट्रेस लेने और कम सोने की वजह से भी हो सकता है। डॉक्टर मेडलिन रोज से ये भी कहती है कि उसे फिर से रेगुलर सेशंस के लिए उससे मिलना चाहिए। उसके बाद रोज़ अपना मूड ठीक करती है और रेडी होकर होली के बेटे जैक्सन की बर्थडे पार्टी में जाती है। उसके बाद सब मिलकर जैक्सन का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, जिसके बाद जैक्सन सबका गिफ्ट खोलने लगता है। जैक्सन जब रोज़ का गिफ्ट खोलता है तो उसमें रोज़ की कैट मुस्टेच की डेड बॉडी होती है, जिसे देखकर सब हैरान हो जाते हैं और रोज़ अपनी कैट मुस्टेच की बॉडी देखकर शॉक्ड हो जाती है और रोने लगती है और सबसे कहती है कि ये उसने नहीं किया है, लेकिन कोई उसकी बात का यकीन नहीं करता है। उसी वक्त रोज़ अपने सामने चेयर पर एक गेस्ट को बैठा देखती है, जो उसे देखकर स्माइल कर रही होती है। तभी अचानक से वो रोज़ के सामने आ जाती है, जिसे देखकर रोज़ डर जाती है और डर के मारे वो पीछे टेबल पर गिर जाती है, जिस वजह से उसके दोनों हाथों पर काफ़ी चोटें आती है और ये देखकर रोज़ चिल्लाने लगती है। उसके बाद वो लोग रोज़ को हॉस्पिटल लेकर आते हैं, जिसके बाद रोज़ होली और ट्रेवर को आर्ग्यूमेंट करती हुई देखती है। उसके बाद ट्रेवर रोज़ को घर लेकर आता है। तभी रोज़ ट्रेवर से अपने साथ हो रहे सारे इंसिडेंट के बारे में बताती है और कहती है कि जो एंटिटी लोरा के पीछे पड़ी हुई थी, उसी ने ही लोरा को मारा है और अब लोरा को मारने के बाद वो एंटिटी उससे अटैच हो गई है। ट्रेवर रोज़ की बातों पर यकीन नहीं करता है और उससे कहता है कि ये एक दिमागी बीमारी है जो उसे उसकी मोम से मिली है। ट्रेवर की बातें सुनकर रोज़ को बुरा लगता है। उसके बाद रोज़ लोरा के प्रोफेसर के बारे में गूगल पर सर्च करती है। लोरा के प्रोफेसर एक आर्ट हिस्ट्री प्रोफेसर थे और एक दिन अचानक से प्रोफेसर ने पीएचडी स्टूडेंट लोरा के सामने जाकर हैमर से खुद की जान ले ली। रोज़ ये सब पढ़ी रही होती है कि तभी उसे विस्पर सुनाई देती है जो रोज़ का नाम लेकर उसे पुकार रही होती है। रोज़ डर जाती है और लाइट बंद करके लेट जाती है। तभी हमें वहाँ पर रोज़ की मोम दिखाई देती है जो रोज़ से हेल्प मांग रही होती है, लेकिन रोज़ अपनी मोम की एंटिटी को इग्नोर करती है और सो जाती है। अगले दिन रोज़ रिपोर्टर बनकर लोरा के प्रोफेसर के घर जाती है, जहाँ पर वो प्रोफेसर की वाइफ से मिलती है। प्रोफेसर की वाइफ बताती है कि अचानक से उसके हस्बैंड चेंज हो गए थे। आधी रातों को वो चिल्लाते हुए उठ जाते थे, जिसके बाद उसके हस्बैंड ने सोना बंद कर दिया और उसके हस्बैंड ने उससे ये भी कहा था कि उसे कोई एंटिटी दिखाई देती है। और उसके बाद एक दिन उसके हस्बैंड ने खुद को हैमर से मारकर सुसाइड कर लिया, जिसकी बॉडी को आइडेंटिफाई करने के लिए पुलिस ने उसे बुलाया था। उसके बाद रोज़ पूछती है कि कभी प्रोफेसर ने उसे बताया कि उसे क्या चीज़ दिखाई देती थी, जिस पर प्रोफेसर की वाइफ प्रोफेसर की कुछ पेंटिंग दिखाती है। रोज़ कमरे की पेंटिंग को देखती है जो काफ़ी अजीब होती है। तभी रोज़ की नज़र एक पेंटिंग पर पड़ती है जिसमें स्माइल बनी होती है। प्रोफेसर की वाइफ कहती है कि यही वो चीज़ें हैं जो उसके हस्बैंड को दिखाई देती थी। उन सब पेंटिंग में से एक पेंटिंग प्रोफेसर के भाई की भी होती है, जो 20 साल पहले एक एक्सीडेंट में मर गए थे, जिसकी मौत का गम प्रोफेसर कभी नहीं भूल पाया। उस पेंटिंग को देखकर हम समझ सकते हैं कि वो एंटिटी प्रोफेसर के भाई के रूप में भी प्रोफेसर के सामने आता होगा।
उसके बाद रोज़ पूछती है कि प्रोफेसर के साथ ये सब कब से शुरू हुआ था, जिस पर प्रोफेसर की वाइफ बताती है कि कुछ दिन पहले उसके हस्बैंड एक कॉन्फ्रेंस में गए थे, जहाँ पर प्रोफेसर के सामने एक औरत ने सुसाइड कर लिया था, जिसके बाद प्रोफेसर के साथ ये सब शुरू हुआ। रोज़ उस औरत का नाम पूछती है और कहती है कि उसके हस्बैंड पागल नहीं थे, क्योंकि जिन चीज़ों को उसके हस्बैंड ने देखा वो सब रियल है और उसने खुद वो सब देखा है। रोज़ की बातें सुनकर प्रोफेसर की वाइफ समझ जाती है कि वो कोई रिपोर्टर नहीं है और रोज़ की अजीबोगरीब बातें सुनकर प्रोफेसर की वाइफ को गुस्सा आ जाता है और वो रोज़ को पागल कहकर उसे अपने घर से बाहर निकाल देती है। रोज़ को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उसके बाद रोज़ जोएल के घर जाती है और जोएल से प्रोफेसर की डिटेल निकालने को कहती है। उसके बाद जोएल प्रोफेसर की डिटेल निकालता है। तभी जोएल बताता है कि करीब एक हफ्ते पहले प्रोफेसर एक होटल में रुके थे, जहाँ पर एक एंजेला नाम की औरत ने उसके सामने सुसाइड कर लिया था, जिसके एक लौते विटनेस प्रोफेसर थे। रोज जोएल से एंजेला के बारे में भी पता निकालने को कहती है, जिसके बाद उन्हें पता चलता है कि उस औरत के मरने से करीब चार दिन पहले एक आदमी ने उस औरत के सामने सुसाइड किया था, जिसकी एक सीसीटीवी फुटेज भी थी। वो औरत कार में फ्यूल भर रही होती है कि तभी एक आदमी वहां पर आता है और एक गार्डन टूल उठाकर उस औरत के सामने जाता है और खुद को टूल से मार देता है। तभी रोज़ नोटिस करती है कि मरने से पहले वो आदमी भी स्माइल कर रहा था, जिसे देखकर रोज़ परेशान हो जाती है। उसके बाद रोज़ उन सारी केसेस के फुटेज का प्रिंट आउट निकलवाती है और ट्रेवर के पास जाती है, जहाँ पर रोज़ ट्रेवर को डॉक्टर मेडलिन के साथ बैठा देखती है। रोज़ ट्रेवर से पूछती है कि डॉक्टर मेडलिन यहाँ क्या कर रही है, जिस पर ट्रेवर कहता है कि उसने डॉक्टर मेडलिन को उसके लिए बुलाया है क्योंकि आजकल वो अजीबोगरीब हरकतें कर रही है। ट्रेवर की बातें सुनकर रोज़ को गुस्सा आ जाता है क्योंकि ट्रेवर उस पर ट्रस्ट नहीं करता है और उसे पागल समझता है। गुस्से में रोज़ वहाँ से चली जाती है और होली के पास आती है। रोज़ होली को सारे प्रूफ दिखाती है और कहती है कि ये एक कर्ज है जो उसे उसकी पेशेंट लोरा से मिला है और लोरा को उसके प्रोफेसर से, और ये कर्ज पर्सन टू पर्सन पास होता है। होली रोज़ की बातों पर यकीन नहीं करती है। होली बताती है कि ये सब उनकी मोम के साथ भी होता था जो उसके साथ हो रहा है और उसकी हालत भी उनकी मोम की तरह हो रही है। होली की बातें सुनकर रोज़ को गुस्सा आ जाता है और वो होली से कहती है कि वो ये सब कैसे जानती है, क्योंकि जब उनकी मोम की डेथ हुई थी तो वो उस वक्त वहाँ पर नहीं थी क्योंकि वो भाग गई थी। तभी होली कहती है कि उनकी मोम वायलेंट होती जा रही थी, जिस वजह से उसे घर छोड़कर भागना पड़ा। होली रोज़ से माफ़ी भी मांगती है क्योंकि उस दिन वो उसे वहाँ पर अकेले छोड़कर भाग गई थी, जिस वजह से उसे उनकी मोम के टॉर्चर को अकेले सहना पड़ा। उसके बाद होली रोज़ को वहाँ से जाने के लिए कहती है क्योंकि उसकी वजह से उसका बेटा जैक्सन सदमे में है, इसलिए वो नहीं चाहती है कि वो उसके बेटे के आसपास रहे। ये कहकर होली अंदर चली जाती है। रोज़ अकेली हो जाती है और उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। उसके बाद रोज़ अपनी कार में जाकर बैठती है कि तभी होली उसके पास आती है और कार की विंडो को नॉक करती है। रोज़ जैसे ही होली की तरफ देखती है तभी होली के रूप में वो एंटिटी स्माइल करके रोज़ को डरा देती है, जिसे देखकर रोज़ डर के मारे चिल्लाने लगती है और रोज़ का नेफ्यू जैक्सन भी रोज़ को चिल्लाते हुए देखता है, जिसे देखकर वो भी डर जाता है। कुछ देर बाद हम रोज़ को कार में ही बैठा देखते हैं। तभी रोज़ को जोएल का कॉल आता है। जोएल बताता है कि उसके जाने के बाद उसने सारे केसेस की research की है। जोएल कहता है कि इन सारे सुसाइड केस में एक ही पैटर्न है और ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जोएल कहता है कि उसे अब तक ऐसे 20 केसेस मिले हैं, जिसमें से 19 लोगों ने बहुत ही बेरहमी से खुद की जान ले ली है और एक केस में पैटर्न मिक्सअप हुआ है, जिसका नाम रॉबर्ट है। जोएल बताता है कि रॉबर्ट के बिजनेस पार्टनर ने उसके सामने सुसाइड कर लिया था और चार दिन बाद रॉबर्ट ने एक अनजान औरत का मर्डर कर दिया, जिसे वो जानता भी नहीं था। लेकिन जिसने वो मर्डर होते हुए देखा था, उसने अचानक से एक हफ्ते बाद सुसाइड कर लिया, जिसके बाद पैटर्न फिर से स्टार्ट हो गया। जोएल बताता है कि रॉबर्ट अभी भी जिंदा है और जेल में बंद है। उसके बाद जोएल और रोज़ रॉबर्ट से मिलने के लिए निकल जाते हैं। उसी बीच रोज़ जोएल से एंटिटी और कर्ज के बारे में बताती है, जिस पर जोएल कहता है कि उसे लगा कि वो किसी कल्ट या फिर किसी स्कीम के बारे में बताएगी, लेकिन उसका कहना यह है कि ये एक चीज़ है जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में घुसकर उन्हें सुसाइड करने पर मजबूर कर रहा है। उसी बीच रोज़ जोएल से पूछती है कि जितने भी केस के बारे में उसने पता किया है उन सब की डेथ कितने दिन के अंदर हुई है, जिस पर जोएल कहता है कि कोई भी एक हफ्ते से ज़्यादा नहीं जी पाया और उनमें से कुछ लोग चार दिन में ही मर गए। जोएल की बातें सुनकर रोज़ कहती है कि आज उसका चौथा दिन है। तभी जोएल कहता है कि उन सब के साथ जो कुछ भी हुआ वो उसके साथ नहीं होगा। उसके बाद वो दोनों रॉबर्ट से मिलते हैं। रोज़ रॉबर्ट से कहती है कि उसकी एक पेशेंट है जिसने चार दिन पहले किसी को सुसाइड करते हुए देखा था, जिसके बाद उसके साथ कुछ अजीब हो रहा है और उसे कोई चीज़ दिखाई दे रही है। रॉबर्ट कहता है कि वो उसे सब बताएगा, लेकिन उससे पहले वो जोएल को बाहर भेजने को कहता है, जिसके बाद रोज़ के कहने पर जोएल बाहर चला जाता है। उसके बाद रॉबर्ट रोज़ से बताता है कि उसने इस चीज़ के बारे में काफ़ी जगह से research की है और ये सब चीज़ें पहले भी हो चुकी है और ये चीज़ एक चेन की तरह काम करती है। रॉबर्ट बताता है कि कुछ साल पहले ब्राज़ील में एक आदमी ने इस चेन को तोड़ दिया था। उस आदमी ने अपने पड़ोस के एक आदमी को उसकी वाइफ के सामने मार दिया, जिस वजह से वो आदमी बच गया और वो कर्ज उसकी पड़ोस की वाइफ पर चला गया था। रॉबर्ट बताता है कि वो चीज़ डर, खौफ और ट्रॉमा फैलाना चाहता है क्योंकि इसी वजह से उसे पावर मिलती है। रॉबर्ट रोज से कहता है कि उसकी पेशेंट ने अगर किसी को नहीं मारा तो वो खुद की जान ले लेगी, इसलिए उस चीज़ से बचने का सिर्फ एक ही तरीका है कि उसकी पेशेंट किसी को मार दे और वो इस बात का ध्यान रखे कि उस मर्डर का कोई विटनेस हो, ताकि वो कर्ज उस पर चला जाए। ये सुनकर रोज़ सॉफ्ट हो जाती है और तभी वो चिल्लाकर कहती है कि वो किसी को नहीं मार सकती है और ये सुनते ही रॉबर्ट को पता चल जाता है कि ये कर्ज रोज़ पर है, जिसके बाद रॉबर्ट डर जाता है और रोज़ से कहता है कि वो उसे दोबारा वो कर्ज नहीं दे सकती है। उसी बीच रॉबर्ट चिल्लाने लगता है और रोज़ को वहाँ से जाने के लिए कहता है। रॉबर्ट की आवाज़ सुनकर गार्ड भी अंदर आ जाते हैं और उसे संभालते हैं। तभी जोएल रोज़ को वहाँ से ले जाता है और बाहर आकर रोज़ से पूछता है कि अंदर क्या हुआ था और रॉबर्ट ने उससे क्या कहा। रोज़ जोएल को कुछ नहीं बताती है, जिसके बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं।
उसके बाद रोज़ अपने घर आ जाती है और सारे केसेस को फिगर आउट करती है, लेकिन तभी डोरबेल बजती है, जिसके बाद रोज़ जल्दी से सब कुछ हटाती है और डोर ओपन करती है, जहाँ पर वो डॉक्टर मेडलिन को देखती है। उसके बाद वो दोनों अंदर बैठकर बातें करने लगते हैं। उसी बीच फ़ोन बजने लगता है। रोज़ जब फ़ोन उठाती है तो वो हैरान हो जाती है, क्योंकि फ़ोन पर और कोई नहीं डॉक्टर मेडलिन थी और वो समझ जाती है कि उसके सामने जो बैठी है वो और कोई नहीं वही एंटिटी है। तभी वो एंटिटी एक बड़ी सी स्माइल देती है और रोज़ से कहती है कि उसका टाइम आने वाला है, जिसके बाद वो एंटिटी हंसती हुई रोज़ की तरफ बढ़ने लगती है और रोज़ को बहुत ही बुरी तरह से डरा देती है। अगले सीन में हम रोज़ को देखते हैं जो नाइफ लेकर हॉस्पिटल आती है। रोज़ नाइफ को अपनी स्लीव में छुपाती है और हॉस्पिटल के अंदर जाती है। उसके बाद रोज़ कार्ल के पास जाती है। कार्ल रोज़ को देखकर डर जाता है और चिल्लाने लगता है। रोज़ कार्ल को शांत करने की कोशिश करती है कि तभी वहाँ पर डॉक्टर देसाई आते हैं। तभी रोज़ नाइफ निकालती है और डॉक्टर देसाई के सामने कार्ल को बहुत ही बेरहमी से स्टैब करने लगती है, लेकिन कार्ल ये सब देखकर हंस रहा होता है। डॉक्टर देसाई ये सब देखकर चिल्लाने लगते हैं और उसी बीच वो अपने चेहरे की स्किन को खींचते हैं, जिसे देखकर रोज़ चिल्लाती ही उठ जाती है और तभी हम देखते हैं कि ये सब रोज़ का नाइटमेयर था, जिसे सोचकर रोज़ रोने लगती है। तभी वहाँ पर डॉक्टर देसाई आते हैं और रोज़ की हालत देखकर कहते हैं कि उसे अकेला नहीं रहना चाहिए। डॉक्टर देसाई की बात सुनकर रोज़ समझ जाती है कि उसे अब क्या करना है, जिसके बाद रोज़ वहाँ से जाने लगती है। तभी डॉक्टर देसाई की नज़र कार में रखे नाइफ पर पड़ती है, जिसे देखकर डॉक्टर देसाई हैरान हो जाते हैं और रोज़ को रोकते हैं और कहीं भी जाने से मना करते हैं। तभी उसी वक्त रोज़ डॉक्टर देसाई की जगह पर उस एंटिटी को काल के रूप में देखती है, जिसे देखकर रोज़ डर जाती है और जल्दी से कार स्टार्ट करके वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर बाद रोज़ को जोएल का कॉल आता है। जोएल रोज़ से कहता है कि उसे पुलिस ढूंढ रही है और पुलिस का कहना है कि वो लोगों के लिए खतरा है। तभी रोज़ कहती है कि उसे पता है कि उसे अब क्या करना है। रोज़ जोएल से बताती है कि ये एंटिटी सर्वाइव करने के लिए हर सुसाइड का एक विक्टिम चाहती है ताकि ये कर्ज पास ऑन हो सके, लेकिन अगर कोई भी उसके आसपास नहीं रहेगा तो ये कर्ज पास ऑन नहीं होगा। उसके बाद रोज़ अपने बचपन वाले घर में आती है जहाँ पर उसकी मोम ने सुसाइड किया था। रोज़ घर के अंदर आती है और पूरे घर को देखने लगती है। तभी रोज़ अपनी मोम के कमरे को देखती है। रोज़ अपनी मोम के कमरे का दरवाज़ा खोलती है और तभी हम रोज़ के पास्ट को देखते हैं जब रोज़ की मोम ने ओवरडोज लेकर सुसाइड किया था। तभी हमें ये पता चलता है कि जब रोज़ अपनी मोम के कमरे में आई थी तब उसकी मोम जिंदा थी और उसकी मोम ने उससे हेल्प मांगी थी और उससे कहा था कि वो कॉल करके किसी को हेल्प के लिए बुलाए, लेकिन रोज़ ने अपनी मोम की हेल्प नहीं की, जिसके बाद रोज़ की मोम की डेथ हो गई। उसके बाद प्रेजेंट में रोज़ अपनी मोम के कमरे को देखकर रो रही होती है। एक्चुअली उस वक्त रोज़ बहुत ही छोटी थी और उसकी बड़ी बहन होली भी उनकी मोम की हरकतों की वजह से भाग गई थी, जिस वजह से रोज़ अकेले ही अपने मोम के टॉर्चर को सह रही थी और इसी वजह से उसने अपनी मोम की हेल्प नहीं की, क्योंकि वो अपनी मोम के टॉर्चर को और नहीं सह सकती थी और इसी बात का उसे हमेशा से गिल्ट था कि उसने अपनी मोम की हेल्प नहीं की। उसके बाद रोज़ पूरे घर के खिड़की दरवाजे बंद कर देती है और रात को लालटेन जलाकर बैठ जाती है।
तभी उसे दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है। रोज़ चेक करती है तो वो देखती है कि उसकी मोम के रूम का दरवाज़ा खुला हुआ है। रोज़ दरवाज़ा खोलती है तो वो कमरे में अपनी मोम को बैठा देखती है। रोज़ की मोम रोज़ से माफ़ी मांगती है क्योंकि वो कभी अच्छी माँ नहीं बन सकी। उसके बाद रोज़ की मोम रोज़ से पूछती है कि उसने उसे मरने के लिए क्यों छोड़ दिया। तभी रोज़ कहती है कि वो सिर्फ दस साल की थी और वो उससे डरती थी क्योंकि वो उसे मारती थी और वो एक मॉन्स्टर थी। रोज़ कहती है कि वो जानती है कि जो उसने किया वो गलत था और इस बात का गिल्ट वो अपनी पूरी ज़िंदगी उठाती आ रही है, लेकिन अब वो ऐसा नहीं करेगी। तभी रोज़ समझ जाती है और कहती है कि ये सब रियल नहीं है। तभी उसकी मोम जो वही स्माइली एंटिटी है वो रोज़ से कहती है कि उसका माइंड इसे रियल मानता है और ये कहकर वो एंटिटी स्माइल करने लगती है। रोज़ उससे पूछती है कि वो क्या है और वो उसके साथ ऐसा क्यों कर रही है, जिस पर वो एंटिटी कहती है कि उसके माइंड ने उसे इनवाइट किया है, जिसके बाद रोज़ वहाँ से भागने लगती है। तभी वो एंटिटी एक लंबे चौड़े मॉन्स्टर में बदल जाती है, जिसे देखकर रोज़ डर जाती है और भागने लगती है। तभी वो एंटिटी अचानक से गायब हो जाती है। रोज़ लालटेन से कमरे की तरफ देखती है कि तभी पीछे से वो एंटिटी आकर रोज़ को उठाकर दूर फेंक देती है और रोज़ का गला दबाने लगती है और वो एंटिटी रोज़ से कहती है कि वो अपने माइंड से बचकर नहीं भाग सकती है। तभी रोज़ एंटिटी से कहती है कि ये उसका माइंड है और वो भी उससे नहीं बच सकती है। ये कहते ही रोज़ पास में पड़े लालटेन को एंटिटी के ऊपर मारती है, जिस वजह से वो एंटिटी जलने लगती है। उसके बाद रोज़ घर के बाहर आ जाती है, जिसके बाद पूरे घर में आग लग जाती है और साथ ही वो एंटिटी जलकर मर जाती है। उसके बाद रोज़ जोएल के घर जाती है। रोज़ जोएल से कहती है कि वो लोगों को अपने करीब आने से डरती थी, इसलिए उसने एक दीवार खड़ी कर ली ताकि वो लोगों को खुद से दूर रख सके। और उसके बाद वो उससे मिली, जिसके बाद उसे लगा कि दीवार नीचे आ रही है, जिस वजह से वो डर गई और उसने जोएल को अपने आप से दूर कर लिया और जो कुछ भी उसने उसके साथ किया वो गलत था, जिसके लिए वो जोएल से माफ़ी मांगती है। उसके बाद रोज़ जोएल से कहती है कि क्या वो उसके साथ यहीं रह सकती है, जिस पर जोएल कहता है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगा और ये कहकर जोएल स्माइल करने लगता है, जिसे देखकर रोज़ समझ जाती है कि वो जोएल नहीं बल्कि वही एंटिटी है और वो एंटिटी अभी भी ज़िंदा है। डर के मारे रोज़ घर के बाहर आ जाती है और तभी वो नोटिस करती है कि वो जोएल का घर नहीं है, बल्कि वो अभी भी अपने बचपन वाले घर में थी और वो उस घर से बाहर गई ही नहीं थी। तभी जोएल भी वहाँ जाता है, जिसे देखकर रोज़ घर के अंदर आ जाती है और दरवाज़ा लॉक कर लेती है। तभी रोज़ के पीछे से वो एंटिटी आ जाती है, जिसे देखकर रोज़ चिल्लाने लगती है और रोज़ की आवाज़ सुनकर जोएल दरवाज़ा तोड़ने लगता है। उसी बीच वो एंटिटी रोज़ को अपना रियल फेस दिखाती है, जो एक क्रीचर की तरह था। रोज़ उसे देखकर चिल्लाती रहती है और तभी वो अचानक से शांत होकर नीचे बैठ जाती है और तभी वो एंटिटी रोज़ का मुंह खोलकर उसके अंदर चली जाती है। उसी बीच जोएल भी दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ जाता है। उसके बाद जोएल रोज़ को देखता है जो अपने ऊपर केरोसिन डाल रही होती है। जोएल रोज़ को आवाज़ लगाता है, जिसके बाद रोज़ पीछे मुड़ती है।
जोएल रोज़ के चेहरे पर अजीब सी स्माइल देखता है और तभी रोज़ जोएल के सामने खुद को जला देती है और जोएल ये सब देख रहा होता है, जिसका मतलब ये था कि ये कर्ज अब जोएल के ऊपर पास ऑन हो गया है और अब वो इस कर्ज को आगे बढ़ाएगा। और इसी के साथ ही मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। गाइस I hope कि आपको smile movie की एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like करें, Share करें, comment करें, Subscribe करें और बेल आइकन भी दबाना ना भूलें। Thank you.